Hello everyone, welcome to GATE Academy Plus. मेरा नाम है Akshay Mishra और आज हम हमारा सब्जेक्ट शुरू करने वाले हैं Fluid Machinery. सो Fluid Machinery के बारे में हम बात करेंगे और इसमें हम, हम हमारा पहला मॉड्यूल शुरू करेंगे, जो हमारा पहला मॉड्यूल होगा Impact of Jet. तो सबसे पहले Fluid Machinery जानने से पहले हमें यह जानना जरूरी है कि फ्लूइड मशीन्स क्या होती है। तो फ्लूइड मशीन्स क्या होती हैं? ऐसी एनर्जी कन्वर्जन डिवाइस होती हैं जो फ्लूइड की स्टोर्ड एनर्जी को मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट करती हैं और वाइस वर्सा। अब एक फ्लूइड में कैसी एनर्जी स्टोर्ड हो सकती है? सो, तो एक फ्लूइड में एक पोटेंशियल एनर्जी स्टोर्ड हो सकती है, काइनेटिक एनर्जी स्टोर्ड हो सकती है। पोटेंशियल एनर्जी कैसे होगी? उसकी हाइट के कारण, यदि फ्लूइड को हम किसी हाइट में प्लेस करके रखें, काइनेटिक एनर्जी स्टोर्ड हो सकती है उसके मोशन के कारण। और तीसरा इंटरमोलिकुलर एनर्जी उसके अंदर स्टोर हो सकती है। इंटरमोलिकुलर एनर्जी जिसे बोल सकते हैं हम इंटरनल एनर्जी, पार्टिकल्स के जो मोशन पे डिपेंड करती है, टेम्परेचर पे डिपेंड करती है, ये सब एनर्जी फ्लूइड स्टोर करके रखता है। अब ऐसी मशीन्स जो अपना जो मीडियम है वो वाटर यूज करती हैं प्रैक्टिकली सारे पर्पस के लिए, उन मशीन्स को हम बोलते हैं हाइड्रोलिक मशीन्स। सो, ये हमारा सब्जेक्ट है, इसमें हम किसके बारे में पढ़ेंगे? हाइड्रोलिक मशीन्स के बारे में पढ़ेंगे। सो, मैं यहां लिख देता हूं हाइड्रोलिक मशीन्स। सो, हम मेनली किसके बारे में पढ़ेंगे? हाइड्रोलिक मशीन्स के बारे में पढ़ेंगे, क्योंकि हमने देखा कि ये एक ऐसी डिवाइस होती है जो वाटर यूज करती है सारे पर्पसेस के लिए, एनर्जी कन्वर्ट करने के लिए। इस वाटर की मदद से हम मैकेनिकल एनर्जी पैदा भी करते हैं और मैकेनिकल एनर्जी की मदद से हम वाटर पे एनर्जी स्टोर भी करते हैं। अब हम बात करते हैं हाइड्रोलिक मशीन्स की। सो हाइड्रोलिक मशीन्स ऐसा सब्जेक्ट है जो सारे यूनिवर्सिटीज और कॉलेज में as a core subject use हो सकता है, यूज होता है। इसे मैकेनिकल इंजीनियरिंग वाले भी पढ़ते हैं और सिविल इंजीनियरिंग वाले भी पढ़ते हैं। और इसमें हम सारी मशीन्स के बारे में पढ़ते हैं, ऐसी मशीन्स जो वाटर के हेड के कारण रन करती हैं या वाटर को हेड पैदा करके देती हैं। और एक इस सब्जेक्ट की एक और बात यह है कि ये सब्जेक्ट को बहुत सारी यूनिवर्सिटीज फ्लूइड डायनामिक्स में पढ़ना रिफर करती हैं, क्योंकि मेनली इसमें हम फोर्सेस के एनालिसिस करते हैं और फोर्सेस का एनालिसिस हम मेनली कहाँ करते हैं? डायनामिक्स में करते हैं। अब हम बात करते हैं, अब हम शुरू करते हैं सब्जेक्ट। तो इसके अंदर हमारा पहला मॉड्यूल क्या आएगा? हमारा पहला मॉड्यूल ये होगा Impact of Jets. सो मैं यहाँ हमारा टॉपिक लिख दे रहा हूं जिसको हम आज पढ़ना शुरू करेंगे, Impact of Jets. ये हमारा फर्स्ट टॉपिक रहेगा। तो हम इस टॉपिक्स में ये सब चीज देखेंगे कि यदि एक जेट किसी प्लेट को स्ट्राइक करता है और वो प्लेट स्टेशनरी है या मूविंग है तो वो उसमें कैसी फोर्सेस पैदा करेगा और उसमें फोर्सेस किस किस डायरेक्शन में पैदा होंगी, ये चीज हम मेनली पढ़ेंगे। अब सबसे पहले बात करते हैं हम Impact of Jet की। तो हम जेट की बात करेंगे। जेट कुछ नहीं है, एक स्ट्रीम ऑफ फ्लूइड है जो किसी नोजल से इश्यू होती है और नोजल से इशू होने के कारण क्या होगा, ऑब्वियसली बात है नोजल एक कन्वर्जिंग नोजल हम यूज करते हैं तो नोजल का एरिया कम होगा, तो ऑब्वियसली बात है उसकी वेलोसिटी ज्यादा होगी। अब यदि किसी चीज की वेलोसिटी ज्यादा है तो ऑब्वियसली बात है उसकी काइनेटिक एनर्जी ज्यादा होगी। सो फ्लूइड जेट कुछ नहीं है, एक stream of fluid issuing from a nozzle with high velocity, hence have high kinetic energy. अब जब ये जेट किसी प्लेट को हिट करता है तो वो उस पर एक फोर्स एग्जर्ट करता है। वो फोर्स कैसे एग्जर्ट करता है, उसका मोमेंटम चेंज होने के कारण। मार्क कीजिएगा कि जेट का मोमेंटम चेंज होता है इसलिए वो प्लेट पे फोर्स एग्जर्ट करता है। This force hydrodynamically can be evaluated by using impulse momentum equation. मतलब इस फोर्स को हम आराम से एनालिसिस कर सकते हैं किसकी मदद से, इंपल्स मोमेंटम इक्वेशन की मदद से। हम जो ये चैप्टर शुरू करेंगे इसमें हम पूरा यही देखेंगे, इंपल्स मोमेंटम इक्वेशन का मेन एप्लीकेशन देखेंगे कि इससे हम, इसकी मदद से हम किसी प्लेट में हाइड्रोडायनेमिक फोर्स कैलकुलेट करेंगे जेट द्वारा दी गई। तो Impact of Jet के बारे में पता चला। अब इसके बाद हम आगे हमारा टॉपिक शुरू करते हैं Impact of Jet. अब मेन ये किस पे बेसिस है, ये पूरा इंपल्स मोमेंटम इक्वेशन पे बेसिस है। तो हम इंपल्स मोमेंटम इक्वेशन को पहले डिराइव कर लेते हैं। तो सबसे पहले मैं यहां लिखना चाहूंगा इंपल्स इंपल्स मोमेंटम इक्वेशन। ये मेन चीज क्या है, इंपल्स मोमेंटम इक्वेशन को डिराइव करते हैं। तो सबसे पहले हम ये जानते हैं कि इंपल्स मोमेंटम इक्वेशन क्या है। सो इंपल्स मोमेंटम इक्वेशन क्या है, हमारे पास एक मेन बेसिक टूल है। जैसे बाकी दो टूल क्या है, बर्नौली और कंटिन्यूटी। ये हमारा मेन टूल है जो हाइड्रोडायनेमिक फोर्सेस निकालने के काम आता है। कभी-कभी इससे ये इंपल्स मोमेंटम की मदद से हम कुछ ऐसी प्रॉब्लम, प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर सकते हैं जिसे सिर्फ एनर्जी प्रिंसिपल लगा, एनर्जी प्रिंसिपल की मदद से सॉल्व करना पॉसिबल नहीं है। तो हम ऐसी ऐसी इक्वेशन सॉल्व कर सकते हैं जिसको सिर्फ एनर्जी प्रिंसिपल की मदद से सॉल्व करना पॉसिबल नहीं होता। कभी-कभी इंपल्स मोमेंटम इक्वेशन को हम एनर्जी प्रिंसिपल के साथ मिलके भी यूज करते हैं किसी फ्लो का, फ्लो प्रॉब्लम का कंप्लीट सॉल्यूशन पाने के लिए। अब main impulse momentum equation based किस पे? इंपल्स मोमेंटम इक्वेशन बेस्ड है लॉ कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम पे या मोमेंटम प्रिंसिपल पे, जो क्या बोलता है, the net force acting on a fluid mass is equal to rate of change of momentum of flow per unit time in that direction. ये मेन इसी पे बेस्ड है। ये क्या है, हमारी मोमेंटम प्रिंसिपल है। हम अभी आगे डिराइव करेंगे इस इक्वेशन को। तो सबसे पहले चलिए इंपल्स मोमेंटम इक्वेशन को हम डिराइव करते हैं। तो हम शुरू करेंगे किससे, न्यूटन सेकंड लॉ से। तो सो हम न्यूटन सेकंड लॉ की मदद से इसको डिराइव करेंगे।
न्यूटन सेकेंड लॉ क्या बोलती है? Net force, force is equal to क्या होता है? मास इनटू एक्सेलरेशन, ये हमको सबको पता है। बट यहाँ पे जो फोर्स होती है वो नेट फोर्स होती है, क्योंकि इसमें बहुत सारे फैक्टर और भी बहुत सारी फोर्स होती है, ग्रेविटेशनल फोर्स होती है, बॉडी फोर्स होती है और, अ, प्रेशर फोर्स होती है, ये सारी फोर्सेस से सम होती है समीशन है इक्वल टू एम ए। यदि मैं यहाँ, अब यहाँ पे मैं लिख देता हूं कि ये एफ क्या है, सो यहाँ पे समीशन एफ क्या है, समीशन एफ हमारा क्या है, net force acting on a fluid mass. अब यहाँ पे एम क्या हो जाएगा, मास ऑफ फ्लूइड, और ए हमारा क्या हो जाएगा, ए हमारा हो जाएगा एक्सेलरेशन, ए हमारा क्या हो जाएगा, एक्सेलरेशन। सो, अब हमें एक और चीज पता है कि हम एक्सेलरेशन को क्या बोल सकते हैं, एक्सेलरेशन को हम बोल सकते हैं change in velocity with respect to time. तो मैं यहां लिख देता हूं ए इक्वल टू हम क्या बोल सकते हैं, dv by dt बोल सकते हैं, बिल्कुल बोल सकते हैं। यदि मैं इस a की वैल्यू इसमें पुट कर दूं सो इक्वेशन क्या बन जाएगी, F is equal to m dv by dt। अब हम क्या करेंगे कि ये m एक कांस्टेंट है, इसे हम डिफरेंशियल के अंदर ले जाते हैं जहां पे वो कांस्टेंट बने रहेगा। सो हमारी अगली इक्वेशन क्या बन जाएगी, F is equal to d V M by D T। अब ये जो इक्वेशन बनी है यही हमारा मेनली क्या है, यही हमारा है मोमेंटम प्रिंसिपल। ये इक्वेशन हमारी क्या है, यही इक्वेशन है हमारी मोमेंटम प्रिंसिपल। यदि मैं एक स्टेप और आगे बढ़ता हूं, इससे यदि मैं एक स्टेप और आगे बढ़ूं तो हमें इंपल्स मोमेंटम इक्वेशन मिल जाएगी। अब वो कैसे मिलेगी, यदि मैं dt को यहां शिफ्ट कर देता हूं तो हमारी इक्वेशन क्या बन जाएगी, F dt is equal to d V M। और ये जो हमारी इक्वेशन हमें मिली है, यही इक्वेशन क्या है, यही है हमारी इंपल्स मोमेंटम इक्वेशन।
ठीक है। सो, अब हम डेफिनेशन की बात करें तो मोमेंटम प्रिंसिपल क्या बोलता है? मोमेंटम प्रिंसिपल क्या बोलता है? The net force acting on a fluid mass is equal to rate of change of momentum of flow per unit time in that direction. Net force acting on a fluid mass m is equal to rate of change of momentum. यहाँ v into m momentum हो जाएगा। सो हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं dp by dt, where p की वैल्यू क्या हो जाएगी? Momentum, v into m। So ये हो जाएगा हमारा मोमेंटम प्रिंसिपल। और इंपल्स मोमेंटम इक्वेशन, सो इसका डेफिनेशन क्या बोलता है? The impulse force F acting on a short interval of time dt on a fluid mass m is equal to rate of change of momentum. ये है हमारी इंपल्स मोमेंटम इक्वेशन। सो, अभी तक हमने बात करी ये सब चीजें किसके लिए होगी? लीनियर मोमेंटम के लिए होगी। यदि हम एंगुलर चीजों की बात करें, सो हमारे पास एक और होता है एंगुलर मोमेंटम प्रिंसिपल। सो पहले वाले इन सब चीजों के केस को मैं ए बोल देता हूं। सो, हमारा सेकंड हमारा यूज क्या आएगा? एंगुलर मोमेंटम प्रिंसिपल। और एंगुलर मोमेंटम प्रिंसिपल क्या बोलता है कि the torque exerted by any body is equal to rate of change of angular momentum. ये हमारा एंगुलर मोमेंटम बोलता है। सो, इसे हम इक्वेशन के फॉर्म में लिख सकते हैं क्या? T is equal to I M alpha. Torque exerted by any body is equal to rate of change of angular momentum. So हमें ये इक्वेशन पता है कि टॉर्क इज इक्वल टू क्या है? I am alpha. यहां पे I am क्या है? I am हमारा होगा मास मोमेंट ऑफ इनर्शिया, और अल्फा यहां पे क्या है? अल्फा होगा एंगुलर एक्सेलरेशन। अब हम एंगुलर एक्सेलरेशन को एक और तरीके से बोल सकते हैं। एंगुलर एक्सेलरेशन क्या होता है? Change in angular velocity with respect to time. So मैं यहां अल्फा की वैल्यू लिख सकता हूं, अल्फा इक्वल टू कितना हो जाएगा? D omega by D T, change in angular velocity with respect to time. यदि इस वैल्यू को मैं यहां पुट कर देता हूं, सो हमारी टी की मेन वैल्यू क्या मिल जाएगी?
D omega by D T. यदि मैं इस dt को इसके नीचे भेज दूं तो ये क्या हो जाएगा, I am dot, और डी ओमेगा को मैं क्या लिख सकता हूं, omega two minus omega one. ये है हमारा एंगुलर मोमेंटम प्रिंसिपल, ठीक है। अब ये दो प्रिंसिपल को हम यूज करेंगे। एंगुलर मोमेंटम प्रिंसिपल का मेन एप्लीकेशन क्या है कि इसकी मदद से हम टॉर्क निकाल सकते हैं, किसका, वाटर जो किसी स्प्रिंकलर पे एक्सर्ट करता है, और फ्लो प्रॉब्लम सॉल्व करने के काम आता है टरबाइन के और पंप के। ये हमारा मेन एंगुलर मोमेंटम प्रिंसिपल का एप्लीकेशन है। अब हम हमारे मेन टॉपिक में चलते हैं, Impact of Jet, जिसको हम सॉल्व करेंगे इंपल्स मोमेंटम इक्वेशन की मदद से, और हम उसमें और केसेस लेते जाएंगे। तो सबसे पहले हम हमारा स्टेशनरी प्लेट के बारे में पढ़ेंगे। सो, मैं अपना पहला टॉपिक यहाँ पे लिखता हूं। सो, सबसे पहला हम टॉपिक क्या पढ़ेंगे, force exerted by jet on a stationary vertical plate. So इसके लिए हम पहले हम डायग्राम बनाएंगे। तो सबसे पहले डायग्राम ले लेते हैं, हम एक नोजल ले लेते हैं। यहाँ पे नोजल जो यूज होती है यहाँ पे वो कौन सी होती है, कन्वर्जिंग नोजल होती है। अब यहाँ पे हम एक फ्लैट प्लेट ले लेंगे जो वर्टिकली है और स्टेशनरी है। तो स्टेशनरी के लिए इसको क्या करेंगे, हम फिक्स कर देंगे इस प्लेट को। इस प्लेट को हम फिक्स कर देते हैं। अब इस नोजल से एक फ्लूइड जेट निकलेगा जो इस प्लेट को स्ट्राइक करेगा, और ऑब्वियसली बात है स्ट्राइक करेगा, उसका मोमेंटम चेंज होगा, तो वो प्लेट पे क्या करेगा, एक फोर्स एक्सर्ट करेगा। सो हम पहले फ्लूइड जेट बना लेते हैं हम अपना। ये रहा हमारा फ्लूइड जेट। अब मैं यहां की वेलोसिटीज की बात करूं तो जो नोजल से वेलोसिटी निकलेगी उस वेलोसिटी को मैं ले लेता हूं v0।
V0 हमारी वेलोसिटी किसकी, जेट की, जब वो नोजल से निकल रहा है। यहाँ का डिस्चार्ज हो जाएगा Q, और इस जेट का एक डायमीटर होगा, वो डायमीटर को हम ले लेते हैं D। ठीक है, अब यहाँ पे हम प्लेट के पास एक कंट्रोल वॉल्यूम एज्यूम करते हैं अपने एनालिसिस के लिए। ठीक है, और इस कंट्रोल वॉल्यूम में जो वेलोसिटी आ रही है उस वेलोसिटी को हम क्या ले लेते हैं, v1। अब जब ये प्लेट, जब ये जेट इस प्लेट को स्ट्राइक करेगा सो तो ये 90 डिग्री डिफ्लेक्ट होगा और हम जेट और प्लेट के बीच का फ्रिक्शन नेग्लेक्ट कर दे रहे हैं। सो जैसे ये 90 डिग्री रो-, रोटेट होगा तो दोनों तरफ और भी वेलोसिटीज आएंगी। सो अब मैं नाम देता हूं, इस वेलोसिटी को मैं बोलता हूं v2 और ये वाली वेलोसिटी को मैं नेम्ड कर देता हूं v2 डैश। ये फ्लूइड 90 डिग्री रोटेट हो जाएगा। अब सबसे पहले हम फोर्स कैलकुलेट करना चाहें सो हम इसमें न्यूटन सेकंड लॉ से शुरू कर सकते हैं। तो न्यूटन सेकंड लॉ के हिसाब से हम लिख सकते हैं कि summation F is equal to M A, net force is equal to mass into acceleration. अब यदि हम बात करें फोर्स इन एक्स डायरेक्शन की तो हम लिख सकते हैं F X is equal to M A X, acceleration भी उसी डायरेक्शन में रहता है तो F X is equal to M A X लिख देते हैं। अब एक्सेलरेशन को हम क्या लिख सकते हैं, जैसे हमने पहले किया change in velocity with respect to time, so हम उसे dv by dt लिख सकते हैं और जो इसके नीचे dt आएगा उसको हम पहले ही m के नीचे ले लेते, तो यदि m के नीचे आ जाएगा तो वो क्या हो जाएगा, m by dt, मतलब क्या हो जाएगा, वो मास फ्लो रेट बन जाएगा। सो मैं यहां पे लिख सकता हूं F X, F X is equal to m dot dv लिख सकता हूं, या dv ना लिख के मैं इसे दो वेलोसिटीज के फॉर्म में लिख देता हूं, v2x minus v1x, final velocity minus initial velocity. So ये क्या है, हमारी फोर्स है। अब ये जो फोर्स है fx, ये फोर्स किस पे, ये फोर्स है जेट पे। हमारा मेन मकसद क्या है, हम आगे जाके निकालेंगे कि फोर्स प्लेट पे कितनी लग रही है। सो fx की वैल्यू ये हो जाएगी m dot v2x minus v1x। अब एक और चीज यहां पे देखते हैं कि मास फ्लो रेट क्या है।
मास फ्लो रेट क्या होगा? एम डॉट है, ये एम डॉट के नीचे D, ये ए एक्स का डी टी आके इसके नीचे आ गया था तो ये एम डॉट हो गया था। अब एम डॉट को हम क्या लिख सकते हैं? डेंसिटी इंटू डिस्चार्ज लिख सकते हैं, डेंसिटी इंटू डिस्चार्ज लिख सकते हैं, क्यू और डेंसिटी रो। अब एक और चीज, कंटिन्यूटी इक्वेशन से पता है हमें कि डिस्चार्ज को हम क्या लिखते हैं, एरिया इंटू वेलोसिटी। सो मैं यहां पे लिख सकता हूं A into V zero. V zero मैं क्यों ले रहा हूं? क्योंकि जो नोजल से फ्लूइड निकल रहा है उसकी वेलोसिटी कितनी है, वी जीरो है, ठीक है। अब एरिया क्या होगा? जेट का एरिया, और जेट का एरिया किससे निकलेगा? उसके डायमीटर से। सो हम यहां पे एक और चीज लिख सकते हैं, rho into pi by four D square into V zero. ये सारी चीजें हम लिख सकते हैं। वैसे हम यहाँ मास फ्लो रेट में क्या वैल्यू डालेंगे, ये एरिया की पूरी वैल्यू नहीं डालेंगे, बस रो ए वी जीरो डालेंगे, ठीक है। अब ये, ये वैल्यू हम आगे डालेंगे। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं, तो ये जो फोर्स आई, ये फोर्स हमारी किस पे आई? प्लेट पे आई, सॉरी ये फोर्स हमारी जेट पे आई। अब हम निकालेंगे प्लेट पे फोर्स, ठीक है। सो हमने एफ एक्स निकाल लिया था। एफ एक्स क्या है? हमारी फोर्स है किस पे? जेट पे। अब यदि हम फोर्स निकालें किस पे? प्लेट में। सो सबसे पहले हम लिख लेते हैं वहां पे क्या क्या है। We to x क्या है हमारा? We to x के बारे में मैंने बताया नहीं, we to x और we one x क्या है। सो we to x है हमारा एग्जिट, एग्जिट वेलोसिटी है in x direction in control volume. क्या है? Exit velocity in x direction in control volume. और हमारा we one x क्या है? इनलेट वेलोसिटी। वेलोसिटी को मैं शॉर्ट फॉर्म में लिख रहा हूं V E L in. So V one X क्या है हमारी? इनलेट वेलोसिटी एक्स डायरेक्शन में कंट्रोल वॉल्यूम के अंदर। और हमारा एफ एक्स क्या है? एफ एक्स होगा हमारा फोर्स ऑन जेट। यदि हम फोर्स ऑन प्लेट निकालें सो उसको हम किस चीज से डिनोट करेंगे? उसको हम डिनोट करेंगे एफ डैश एक्स से। और ये क्या होगा? न्यूटन्स थर्ड लॉ की मदद से। सो न्यूटन्स थर्ड लॉ क्या बोलती है कि every action there is an equal and opposite reaction. यदि ये जेट इस प्लेट पे कुछ एक्शन करेगा सो प्लेट उसको एक रिएक्शन भी देगी और वही रिएक्शन फोर्स क्या हो जाएगी हमारी एफ डैश एक्स। सो इसकी वैल्यू क्या लिख सकते हैं हम?
m dot, वहां पे क्या है v2x minus v1x, तो उल्टा हो जाएगा v1x। तो यहां पे मैं लिख सकता हूं v1x minus v2x। अब हम यहां अपने m डॉट की वैल्यू पुट कर देते हैं। सो हमारे m डॉट की वैल्यू हमने क्या ली थी, रो ए वी नॉट। रो मतलब डेंसिटी, एरिया मतलब जेट का, और वी नॉट मतलब यहां की वेलोसिटी। तो हम अपने m डॉट की वैल्यू पुट कर देंगे, रो ए वी नॉट। अब हम वेलोसिटीज पुट करेंगे, v1x minus v2x। v1x क्या है, inlet velocity in x direction in control volume, मतलब इनलेट वेलोसिटी x डायरेक्शन में कंट्रोल वॉल्यूम के अंदर, कंट्रोल वॉल्यूम की इनिशियल वेलोसिटी क्या है, v1। सो हम यहां क्या लिखेंगे, v1x की वैल्यू क्या लिखेंगे, v1 minus v2x। Exit velocity क्या है कंट्रोल वॉल्यूम में, एग्जिट वेलोसिटी कंट्रोल वॉल्यूम में जीरो है, क्योंकि जैसी वो प्लेट को हिट करेगी उसकी वेलोसिटी तो जीरो हो जाएगी, सो उसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, जीरो। सो हमारा एफ डैश एक्स का एक्सप्रेशन क्या बन जाएगा, एफ डैश एक्स बन जाएगा rho A V naught V one. ये एफ डैश क्या है, ये एफ डैश एक्स ही है फोर्स ऑन प्लेट, और ये फोर्स कौन एग्जर्ट कर रहा है, ये फोर्स जेट एग्जर्ट कर रहा है प्लेट के ऊपर, ठीक है। अब उसके बाद इसको मैं अपना एक और चीज देखते हैं, ये तो हो गया हमारा एक्सप्रेशन। अब मैं यदि इसको केस वन मान लेता हूं अपना, केस वन में क्यों मान रहा हूं वो पता चलेगा। मैं इसे अपना केस वन मान लेता हूं, क्यों? क्योंकि मेरे को ये देखना है कि ये दोनों वेलोसिटीज में फर्क है कि नहीं है करके। अब ये दोनों वेलोसिटीज में फर्क है कि नहीं है ये जानने के लिए हम एक इक्वेशन की मदद ले सकते हैं, वो क्या है, बर्नौली's इक्वेशन। सो सबसे पहले मैं अपना सेक्शन मान लेता हूं। सो इसको मैं अपना सेक्शन जीरो मान लेता हूं और इस पॉइंट को मैं अपना सेक्शन वन मान लेता हूं। अब इन दोनों सेक्शन के बीच में यदि मैं बर्नौली इक्वेशन लगाऊं तो देखते हैं हमें क्या मिलता है। हम जीरो और वन के बीच में बर्नौली इक्वेशन लगाएंगे। सो बर्नौली इक्वेशन क्या होती है, P zero by rho g plus V zero square by two g plus Z zero. Z zero क्या है हमारा, datum, equal to P1 by rho g, यहाँ P क्या है? Pressure, rho density, g acceleration due to gravity, V0 क्या है? नोजल से जस्ट निकलने वाली वेलोसिटी, Z0 क्या है? Datum. P1 pressure plus V1 square by two G plus Z1। अब हम एक और चीज देखते हैं कि यहाँ पे प्रेशर तो एटमॉस्फेरिक मेंटेन है, सो मैं यहाँ लिख देता हूं ये जेड क्या है? एटमॉस्फेयर में ही है, तो यहाँ पे प्रेशर तो दोनों जगह का सेम होगा, एटमॉस्फेरिक प्रेशर मेंटेन होगा। सो यहां से ये दोनों टर्म हमारी कट जाएंगी, ठीक है। अब एक और चीज देखते हैं कि हमारा डेटम क्या है, डेटम भी हमारा सेम है, सो ये दोनों टर्म भी कट जाएंगी हमारी। तो अब हमारा एक्सप्रेशन क्या मिलेगा हमको, V0 equal to V1। So इस इक्वेशन की मदद से हमें यह पता चल सकता है कि ये जो वेलोसिटी है V0 और ये वेलोसिटी है V1, ये दोनों सेम होगी। अब इसको मैं इसमें पुट कर दूंगा, सो मेरा f डैश x का एक्सप्रेशन क्या बन जाएगा, रो ए V0 स्क्वायर, और ये V0 क्या है, वही वेलोसिटी है जो नोजल से निकलने की तरफ है। सो ये मेरा एक्सप्रेशन बन जाएगा रो ए V0 स्क्वायर। अब मैंने इसको केस टू केस वन माना था, क्यों? क्योंकि केस टू में एक और चीज होगी, ऐसा ये दोनों वेलोसिटी सेम कब हो रही है, कौन सी दो वेलोसिटी, नोजल से निकल निकलने वाली और कंट्रोल वॉल्यूम के इनलेट की जो वेलोसिटी है वो सेम तब हो रही है जब ये नोजल हॉरिजॉन्टल है। यदि ये नोजल वर्टिकल हो गया तब ये दोनों वेलोसिटी सेम नहीं होंगी, तब यहां पे दोनों की वेलोसिटी की वैल्यूज में फर्क मिलेगा हमें। सो, अब हम हमारा केस टू देखते हैं। मैंने केस वन वहां पे लिखा हुआ है, अब मैं एक और केस टू बनाऊंगा इसी का ही। सो, मैं यहां पे लिख देता हूं केस टू, और केस टू में हमारा क्या रहेगा, पहले वाले केस वन में हमारा नोजल हॉरिजॉन्टल थी, अब हम यहाँ पे एक वर्टिकल, मतलब नोजल को वर्टिकल रखेंगे। तो सबसे पहले हम एक प्लेट ले लेते हैं, यहाँ पे ये प्लेट को फिक्स कर देते हैं और यहाँ पे एक नोजल बनाते हैं। अब ये नोजल से निकलने वाला फ्लूइड इस प्लेट को स्ट्राइक करेगा। अब हम अपने एनालिसिस के लिए यहाँ पे भी एक कंट्रोल वॉल्यूम मान लेते हैं।
ठीक है, वेलोसिटीज की बात करते हैं। यहां से जो वेलोसिटी निकलेगी वो वेलोसिटी को हम क्या ले रहे थे, v0, और कंट्रोल वॉल्यूम के इनलेट की वेलोसिटी क्या है, v1। और ऑब्वियस ही बात है जब इस प्लेट को ये स्ट्राइक करेगा जेट, सो यहां से वेलोसिटीज बाहर आएगी। सो इस डायरेक्शन की वेलोसिटीज को मैं क्या ले लेता हूं, v2। यहां से जेट बाहर आएगा, सो इस वेलोसिटी को मैं ले लेता हूं v2 और इस वेलोसिटी को मैं ले लेता हूं क्या, v2 dash. ठीक है, अब हम यहां पे फिर से बर्नौली इक्वेशन लगाते हैं और पहले हम अपना पॉइंट्स मान लेते हैं। सो ये हो जाएगा हमारा पॉइंट जीरो और ये वाला हो जाएगा हमारा पॉइंट वन, और ये जो हाइट है इस हाइट को मैं ले लेता हूं h, इस हाइट को मैं ले लेता हूं h। अब यदि मैं इसमें बर्नौलीज इक्वेशन लगाऊं, सो अब हम अपनी बर्नौलीज इक्वेशन लगाएंगे किन दो पॉइंट्स के बीच में, पॉइंट जीरो एंड पॉइंट वन के बीच में। सो मैं लिखता हूं अप्लाइंग बर्नौलीज इक्वेशन, मैं शॉर्ट फॉर्म में लिख रहा हूं बर्नौलीज इक्वेशन को BE। सो बर्नौलीज इक्वेशन हमारी क्या हो जाएगी, P zero by rho g plus V zero square by two g plus Z zero equal to P one by rho g plus plus Z one. So यहां पे भी प्रेशर क्या है, प्रेशर तो एटमॉस्फेरिक है ही, सो हमारी प्रेशर जो हेड है वो कैंसिल आउट हो जाएगा, ये दो टर्म हमारी कैंसिल आउट हो जाएगी। और यहाँ पे Z1 क्या है, Z1 हमारा Z0 तो हमारा जीरो हो जाएगा क्योंकि हम इसी को ही अपना डेटा मान रहे हैं, इसी वाले को ही हम अपना डेटा मान रहे हैं। सो, इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, इसकी वैल्यू तो जीरो हो जाएगी और इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, इसकी वैल्यू हो जाएगी h। सो, तो हमको इक्वेशन क्या मिलेगी, V zero square by two g equal to by two g plus h. अब हम इस केस में देख सकते हैं कि यहां ये वेलोसिटी v0 और v1 same नहीं होगी, कब, जब जेट हमारा वर्टिकल है। सो, इससे हमें पता चला ये, इसलिए मैंने इसको अपना सेकंड केस दिया। अब हम आगे चलते हैं। ये सब तो हुआ किसमें, फोर्सेस हमारी एक्स डायरेक्शन में। यदि हम फोर्स निकालना चाहें वाई डायरेक्शन में तो उसको कैसे सॉल्व करेंगे। सो हम वाई डायरेक्शन में भी हमारा impulse momentum impulse momentum principle लगा सकते हैं। सो, अब हम कैलकुलेट करेंगे फोर्स इन वाई डायरेक्शन।
Forces in y direction. मतलब ये जो जेट लगा रहा है ये एक्स डायरेक्शन में तो फोर्स लगा रहा है और उसकी वैल्यू क्या है हमने देखी रो ए वी जीरो स्क्वायर, ये हमारी वैल्यू है। अब हम ये देखेंगे कि क्या वाई डायरेक्शन में कोई फोर्स एक्सर्ट होगी, तो चलिए निकालते हैं उसका एक्सप्रेशन, वाई डायरेक्शन में फोर्स क्या होगी। सो, मैं वाई डायरेक्शन में इंपल्स मोमेंटम इक्वेशन लगा सकता हूं। सो एफ डैश वाई, अब याद रखिए मैं यहाँ एफ डैश वाई क्यों बोल रहा हूं, क्योंकि एफ डैश वाई का मतलब है फोर्स किस पे, प्लेट पे। F dash Y M dot two, M two ले लेता हूं, क्यों? क्योंकि क्या है जब यहां नोजल से एक मास निकलेगा और वो मास यहां पे आके 90 डिग्री रोटेट होगा तो वो दो हिस्सों में डिवाइड होगा, एक हमारा हिस्सा M2 और एक हिस्सा हमारा M2 नीचे भी जाएगा। तो ऊपर वाली चीजों को हम किस में ले ले रहे हैं, 2 में ले ले रहे हैं, नीचे वाली चीजों पे हम डैश लगा दे रहे हैं। So M dot two V one Y minus V two Y bracket close plus M two dash. वैसे तो ये m, ये भी मास फ्लो रेट ही रहेगा, यहाँ पे भी हम डॉट लगा सकते हैं, बट मैं डॉट नहीं लगा रहा क्योंकि हम एक डैश यूज कर ले रहे हैं क्योंकि वो आधे हिस्से के लिए। तो याद रखिएगा ये भी m डॉट ही है, ये भी मास फ्लो रेट ही है। M two, M two dash V one Y minus V two Y, और यहाँ वी वन वाई क्या है, initial velocity in Y direction, और वी टू वाई क्या है, final velocity in Y direction. अब यदि हम यहाँ वैल्यू पुट करें, सो m डॉट टू को हम क्या लिख सकते हैं, m डॉट टू को हम लिख सकते हैं रो क्यू टू ब्रैकेट में वी वन वाई की वैल्यू क्या है, वाई डायरेक्शन में। यदि हम इस डायग्राम को देखें तो इस डायग्राम को हम देख के ये बोल सकते हैं कि वाई डायरेक्शन में इनिशियल वेलोसिटी क्या है। वाई डायरेक्शन में इनिशियल वेलोसिटी तो जीरो है, हाँ फाइनल वेलोसिटीज है एक की v2 और एक की v2 डैश एक हिस्से की, बट इनिशियल वेलोसिटी जीरो है। सो यहाँ पे ये जो दोनों टर्म है ये दोनों टर्म जीरो हो जाएगी। सो वाई डायरेक्शन में इनिशियल वेलोसिटी क्या है, zero minus v two y. V two y क्या है, एक हमारा v2 है प्लस एम टू डैश, ये भी एम डॉट ही है, तो मैं इसको लिख सकता हूं रो क्यू टू डैश ब्रैकेट में v one y, initial velocity in y direction हमको पता है वो जीरो है, जीरो माइनस। अब देखिए यहां पे, यहां पे क्या वैल्यू आएगी, यहां पे वी टू वाई की वैल्यू क्या आएगी, वी टू डैश, बट यहां जो वी टू डैश की वैल्यू है वो वी टू के भी अपोजिट है। सो इसको हम क्या लिखेंगे, minus minus V two dash, minus bracket में माइनस वी टू डैश, ये हमारी वैल्यू हो जाएगी।
तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, रो Q2 ब्रैकेट में minus V two plus rho Q two dash bracket में प्लस we to dash. अब ये कौन सी दो वेलोसिटी है, एक हमारी माइनस we to वो वाली ऊपर वाली वेलोसिटी, और एक हमारी क्या है we to dash, एक नीचे वाली वेलोसिटी। अब इन दोनों वेलोसिटीज के बारे में देखते हैं। सो, हमें एक और चीज पता है किससे, कंटिन्यूटी इक्वेशन से हम ऐसा लिख सकते हैं Q2 equal to Q2 dash, और इसको हम क्या लिख सकते हैं, A V2 is equal to A V2 dash लिख सकते हैं। एरिया सेम है, वो जो वाई डायरेक्शन में जो एरिया है वो दोनों सेम है। तो यहां से हम लिख सकते हैं ऐसे V2 equal to V2 dash, ये चीज लिख सकते हैं, बिल्कुल लिख सकते हैं। सो, अब ये हम यहां से देखें कि एक टर्म नेगेटिव है, एक टर्म पॉजिटिव है। अब हमको पता चल गया डिस्चार्ज दोनों का जो आधे हिस्से में डिवाइड होगा वो सेम रहेगा, डेंसिटी सेम ही रहेगी जो वाटर जेट है, और ये दोनों वेलोसिटीज भी हमको सेम मिल गई। सो, यहाँ पे ये दोनों टर्म क्या होंगी, एक दूसरे से कट जाएंगी, ये दोनों टर्म एक दूसरे से कट जाएंगी। सो, हमें वाई डायरेक्शन में कितनी फोर्स मिलेगी, हमें वाई डायरेक्शन में फोर्स की वैल्यू मिलेगी zero. So F dash Y की वैल्यू क्या हो जाएगी, जीरो। तो जब भी एक फ्लूइड जेट किसी स्टेशनरी प्लेट को हॉरिजॉन्टली स्ट्राइक करेगा, सो उसका पूरा वेलोसिटी का कंपोनेंट एक्स डायरेक्शन में आएगा, वाई डायरेक्शन में कोई भी वेलोसिटीज नहीं आएंगी। ठीक है, तो अभी हमने देखा कि force exerted by a jet on a stationary vertical plate. अब हम बात करेंगे कि force exerted by a jet on an inclined plate. यदि एक जेट किसी इंक्लाइंड प्लेट पे स्ट्राइक होता है और इंपिंज होता है तो वो उस पर कैसी फोर्स एक्सर्ट करता है। तो सबसे पहले मैं अपने टॉपिक का नाम लिख देता हूं यहाँ पे। ठीक है, हमारा टॉपिक है force exerted by by jet on a stationary inclined plate. So हम एक डायग्राम बनाते हैं। सबसे पहले हम एक नोजल लेंगे, कन्वर्जिंग नोजल यहाँ पे यूज हो रही है, ठीक है, और यहाँ पे हम एक इंक्लाइंड प्लेट ले लेते हैं। अब ये जो फ्लूइड जेट है इस इंक्लाइंड प्लेट को स्ट्राइक करेगा, ठीक है, अब जब ये इसको स्ट्राइक करेगा सो वो प्लेट के ऊपर ट्रेवल करेगा किसमें, टेंजेंशियल डायरेक्शन में। सो यहाँ पे टेंजेंशियल डायरेक्शन में हम फ्लूइड बना लेते हैं और हम इस प्लेट और जेट के बीच का जो फ्रिक्शन है उसको हम नेग्लेक्ट कर देते हैं कि फ्लूइड जेट और प्लेट के बीच में कोई भी फ्रिक्शन नहीं होगा, तो किसी भी प्रकार का लॉस नहीं होगा वेलोसिटी में। ठीक है, और इस प्लेट को हम कर देते हैं फिक्स। फिक्स कर दे रहे हैं मतलब कोई भी वर्क डन यहां पे नहीं मिलेगा। पहले वाले केस में भी हमें कोई भी वर्क डन नहीं मिलेगा, वो हम देखेंगे इस केस के बाद। ठीक है, अब हम हमारी वेलोसिटीज ले लेते हैं। सबसे पहले यहां पे जो वेलोसिटी होगी, जिस वेलोसिटी से ये प्लेट को स्ट्राइक करेगा उस वेलोसिटी को हम मान लेते हैं v, और जो ये एंगल, ये जो जेट प्लेट के साथ जो एंगल बना रहा है उस एंगल को हम मान लेते हैं एंगल थीटा। ठीक है, अब जैसे ये जेट इस प्लेट को हिट करेगा तो इस प्लेट के वो एक नॉर्मल डायरेक्शन में फोर्स लगाएगा। सो, यहाँ पे एक फोर्स लगेगी इस प्लेट के नॉर्मल डायरेक्शन में। सो, यहाँ पे मैं एक नॉर्मल डायरेक्शन में एक फोर्स बना देता हूं एफ एन। ठीक है, और इस वेलोसिटी का एक कंपोनेंट ले लेता हूं नॉर्मल डायरेक्शन में। सो, इस वेलोसिटी का कंपोनेंट क्या होगा नॉर्मल डायरेक्शन में, ये वाला हिस्सा। अब ये जो एंगल बन रहा है ये नीचे के साथ बन रहा है थीटा। सो, नीचे वाला कंपोनेंट क्या होगा, ये वाला कंपोनेंट होगा हमारा v cos theta, और ये वाला कंपोनेंट हमारा क्या हो जाएगा v sin theta. V sin theta हमारा कंपोनेंट होगा। अब यदि यहां पे मैं फोर्स निकालने की, मतलब फोर्स कैलकुलेट करने की कोशिश करूं कि Fn में कितनी फोर्स लग रही, तो हम यहां पे भी इंपल्स मोमेंटम इक्वेशन लगा सकते हैं। तो होगा Fn। एक और चीज, जब हम प्लेट पे फोर्स निकाल रहे थे तब हम डैश यूज कर रहे थे, अब हमें डैश यूज करने की जरूरत नहीं है, वहां समझने के लिए वो चीज यूज करनी थी। अब हम सिर्फ Fn लिखेंगे, क्यों, और यही फोर्स क्या होगी, यही फोर्स होगी प्लेट में। सो Fn की वैल्यू क्या होगी, m डॉट ब्रैकेट में v1n minus v2n। यहाँ पे v1n और v2n क्या है, v1 है हमारी initial velocity in n direction and v2n क्या है, final velocity in normal direction. ठीक है, अब हम यहाँ वैल्यू पुट कर देंगे, तो हम पहले ही m डॉट की वैल्यू देख चुके हैं। M डॉट की वैल्यू क्या होगी, रो ए वी। यहाँ पे v कौन सी वेलोसिटी है, वही वेलोसिटी है जो नोजल से निकल रही है और आगे भी वही वेलोसिटी है, क्योंकि हम देख चुके हैं कि ये दोनों वेलोसिटी सेम होती है पिछले केस में।
अब हम यहाँ पे v1n की वैल्यू पुट कर देंगे। V1n क्या है? इनिशियल वेलोसिटी नॉर्मल डायरेक्शन, उसकी वैल्यू क्या है? V sin थीटा। अब फाइनल वेलोसिटी क्या है एन डायरेक्शन में, इसको हिट करके उसकी वेलोसिटी चेंज हो जा रही है, तो फाइनल वेलोसिटी यहाँ पे जीरो है। सो, हमारा fn का एक्सप्रेशन क्या बन जाएगा? Fn is equal to rho A V square sine theta. ये हमारा क्या हो जाएगा? हमारा नॉर्मल फोर्स का एक्सप्रेशन। ठीक है, अब जो ये जेट इस प्लेट में नॉर्मल फोर्स लगा रहा है, इस नॉर्मल फोर्स के दो कंपोनेंट बनेंगे। ऑब्वियसली बात है, इसको हम दो कंपोनेंट में रिजॉल्व कर सकते हैं। एक कंपोनेंट होगा हमारा एक्स डायरेक्शन में और एक कंपोनेंट होगा हमारा वाई डायरेक्शन में। तो चलिए इसे दो कंपोनेंट में रिजॉल्व कर लेते हैं। ये वाला कंपोनेंट हमारा क्या हो जाएगा? एफ एक्स, और एक नीचे की तरफ कंपोनेंट बनेगा इसका, वो हो जाएगा हमारा एफ वाई। ठीक है, अब यहाँ पे एंगल लेंगे। अब देखें ये जो एंगल है, ये एंगल हमारा 90 डिग्री है, ठीक है, और ये एंगल थीटा है, तो ये जो एंगल बचा वो क्या होगा? 90 माइनस थीटा, मतलब 90 माइनस ये थीटा, तो ये एंगल निकल जाएगा। मतलब ये एंगल भी क्या होगा? ये एंगल भी हमारा होगा 90 माइनस थीटा। क्यों? क्योंकि vertically opposite angles are equal. So ये एंगल की मैं वैल्यू लिख देता हूं 90 माइनस थीटा। ठीक है, अब हम निकालते हैं फोर्स इन एक्स डायरेक्शन और वाई डायरेक्शन। देखते हैं कि फोर्स का मैग्नीट्यूड कितना है एक्स डायरेक्शन में और वाई डायरेक्शन में। So force in force in X direction F X. अब जो ये एफ एक्स है ये एफ एन का ही कंपोनेंट है, और वो कौन सा कंपोनेंट होगा? जब ये इसी के साथ एंगल बना रहे तो क्या होगा? F N cos theta, sorry F N cos 90 minus theta. So मैं यहां लिख देता हूं F N cos 90 minus theta, और cos 90 माइनस थीटा क्या हो जाएगा हमारा साइन थीटा। तो मैं लिख देता हूं एफ एन साइन थीटा। अब मैं यहां एफ एन की वैल्यू पुट करूं, एफ एन की वैल्यू क्या है हमारी? Rho A V square sine theta. तो हम यदि यहाँ एफ एन की वैल्यू पुट करेंगे तो वो हो जाएगा rho A V square sine theta into sine theta. Sine theta जो यहाँ पहले से ही है। सो एफ एक्स की वैल्यू क्या हो जाएगी? Rho A V square sine square theta. ये क्या है? ये क्या किसका मैग्नीट्यूड है? ये है हमारा फोर्स इन एक्स डायरेक्शन।
ठीक है, अब हम बात करेंगे कि वाई डायरेक्शन में कितना होगा। सो मैं यहां लिख देता हूं force in force in Y direction. अब ये वाई डायरेक्शन में फोर्स क्या होगी, F N sine 90 minus theta. So मैं यहां लिख देता हूं F Y equal to F N, F N ये और ये वाला एंगल, उधर से कॉस बना रहा है तो यहां से साइन बनाएगा, क्या हो जाएगा साइन 90 माइनस थीटा, और हमें पता है साइन 90 माइनस थीटा क्या हो जाएगा, कॉस थीटा, तो एफ एन कॉस थीटा, ये एफ वाई की वैल्यू है। अब यदि हम यहाँ एफ एन की वैल्यू पुट करें सो हमारी इक्वेशन क्या बन जाएगी, चलिए एफ एन की वैल्यू यहीं पुट कर देते हैं। एफ एन की वैल्यू क्या हो जाएगी, हमें पता है rho A V square sine theta, तो हम लिख सकते हैं rho A V square sine theta और कॉस थीटा यहां पहले से ही है, कॉस थीटा। सो ये हमारी किसकी है, एफ वाई। ये हमें मैग्नीट्यूड मिल गया फोर्स का, किसमें, वाई डायरेक्शन में, rho A V square sine theta cos theta. इसको भी मार्क कर लेते हैं, ठीक है। सो ये इस एफ एन के हमें दो कंपोनेंट मिल गए। अब एक और चीज कि यहां की हम वेलोसिटी की बात करते हैं, जो अब हम ये चीज तो एज्यूम कर ही लिए कि जेट और प्लेट के बीच में फ्रिक्शन नहीं होगा। सो यहां की वेलोसिटी क्या होगी, ये भी वेलोसिटी v होगी और ये वेलोसिटी भी क्या हो जाएगी, v होगी। यदि हम टेंजेंशियल डायरेक्शन में फोर्स एनालिसिस की बात करें तो टेंजेंशियल डायरेक्शन में नेट फोर्स कितनी होगी, टेंजेंशियल डायरेक्शन में नेट फोर्स जीरो होगी। टेंजेंशियल डायरेक्शन मतलब ये प्लेट का डायरेक्शन, यहां पे नेट फोर्स हमारी जीरो हो जाएगी। तो हम टेंजेंशियल डायरेक्शन में इंपल्स मोमेंटम इक्वेशन लगाते हैं, ठीक है। हम, हम impulse momentum equation tangential direction में लगा रहे हैं, सो इक्वेशन क्या बन जाएगी, rho Q one sorry Q two V minus Rho Q1 V minus rho Q2 V। यदि हम टेंजेंशियल डायरेक्शन में इंपल्स मोमेंटम इक्वेशन लगाएंगे तो हमें ये इक्वेशन मिलेगी। यदि इस इक्वेशन में अब हमको पता है कि डेंसिटी तो सेम ही रहेगी वाटर की, वेलोसिटीज भी सारी सेम है, सो हम उसको हटा देते हैं और काट देते हैं, तो हमारी इक्वेशन क्या बन जाएगी, Q1 माइनस Q2, यहाँ पे क्या बन जाएगा Q cos theta equal to zero, ये हमारी इक्वेशन बन जाएगी। ठीक है, अब वो जो v cos theta है वो कुछ नहीं है, वो यही वाला कंपोनेंट है जो यहां पे आएगा। यहां पे जो एक वेलोसिटी का कंपोनेंट आएगा वो कौन सा होगा, v cos theta वाला, तो ये वही कंपोनेंट है v cos theta वाला। ठीक है, अब ये इक्वेशन हमें एक इक्वेशन मिल गई, और हमें एक और चीज पता है कि कंटिन्यूटी इक्वेशन क्या बोलती है। कंटिन्यूटी इक्वेशन बोलती है Q1 plus Q2 is equal to Q, यही हमारी कंटिन्यूटी इक्वेशन बोलती है। अब यदि यहां से मैं सॉल्व करूंगा तो यहां पे, यहां से मैं Q2 की वैल्यू निकाल के इस इक्वेशन में डाल देता हूं। सो, तो मेरी इक्वेशन क्या बन जाएगी, यहां से मैं क्या कर रहा हूं, Q2 की वैल्यू निकाल रहा हूं और उसको इस इक्वेशन में पुट कर दे रहा हूं। सो, मेरी इक्वेशन बन जाएगी Q1 माइनस, यहां से क्या हो जाएगी, ये वाली वैल्यू इससे माइनस हो जाएगी Q2 की value, so Q minus Q1 ये हमारी वैल्यू है, और यहां पे minus Q cos theta equal to zero, ये हमारी इक्वेशन बन रही है। अब यदि मैं इसको सॉल्व करूंगा, ब्रैकेट खोलता हूं तो Q minus Q minus minus plus हो जाएगा Q1 माइनस Q, और इस Q को भी उस तरफ ले चलते, चलिए इक्वल टू के उसके इस तरफ ले सकते, तो ये क्या हो जाएगा Q cos theta माइनस जाके उधर प्लस हो जाएगा, ये हमारी इक्वेशन बन जाएगी। अब यहाँ पे Q1 Q1 मिलके क्या बन जाएगा हमारा, two Q1 minus Q equal to Q cos theta लिख सकते हैं। ठीक है, two Q one minus Q, Q cos theta लिख सकते हैं। अब हम क्या करेंगे, इस Q को उधर भेज देते हैं, तो इक्वेशन हमारी क्या बन जाएगी, two Q one equal to, ये Q उधर जाके प्लस हो जाएगा, ये वाला जो Q है वो उधर जाके प्लस हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा Q plus Q cos theta, यही हमारी इक्वेशन बनेगी। और हम 2 को उधर भेज देते हैं और Q कॉमन ले लेते हैं, तो Q1 की वैल्यू क्या आ जाएगी, Q1 is equal to Q by two bracket में ये हमारी वैल्यू क्या निकली, डिस्चार्ज की वैल्यू निकली एक साइड का, एक साइड के प्लेट के डिस्चार्ज की वैल्यू निकली। इसी तरीके से जैसे हमें ये वैल्यू मिली है, हम इसी तरीके से ऐसे ही सॉल्व करके, जैसे यहाँ पे हमने क्या किया था, यहाँ पे हमने Q2 की वैल्यू पुट करी इसमें। यदि इस इक्वेशन में मैं Q1 की वैल्यू पुट कर दूंगा तो यदि और इसको मैं सॉल्व करता हूं तो यहां मेरे को, यहां से मेरे को क्या मिलेगा, Q2 की वैल्यू मिलेगी। सो, इसलिए सिमिलरली मैं लिख सकता हूं कि Q2 हमको कितना मिलेगा, Q2 is equal to Q by two, बस ये साइन क्या हो जाएगा, वन माइनस कॉस थीटा हो जाएगा, ठीक है। सो इससे हम अपना क्या निकाल सकते हैं, इससे हम अपना रेशियो ऑफ डिस्चार्ज निकाल सकते हैं, रेशियो ऑफ डिस्चार्ज, और वो क्या होगा, Q1 by Q2 is equal to 1 plus cos theta divide by 1 minus cos theta. ये हमें क्या मिल गया, हमारा रेशियो ऑफ डिस्चार्ज, ठीक है। ये था पूरा केस किसका, जब एक नोजल किसी इंक्लाइंड प्लेट को स्ट्राइक करेगा तो वो क्या फोर्स पैदा करेगा। नॉर्मल कंपोनेंट में एक फोर्स आएगी, एक एक्स और उसके दो कंपोनेंट होंगे, एक एक्स डायरेक्शन में, वाई डायरेक्शन में, और उसका रेशियो ऑफ डिस्चार्ज क्या। ये सब हमारा केस था पूरा स्टेशनरी ऑब्जेक्ट्स का। अब हम आ, अगले वीडियो में हम ये देखेंगे कि इसमें स्टेशनरी का भी केस रहेगा, कर्व्ड प्लेट का, उसके बाद एक हिंज प्लेट का भी केस आता है, और उसके बाद ये सारी प्लेट का मूविंग केसेस आ जाएंगी, जबकि जब ये मूव कर रही है तब ये जेट उस पर क्या फोर्स लगाएगा। यदि आपको इस टॉपिक से रिलेटेड कुछ भी डाउट रहता है तो आप कमेंट कर सकते हैं, हम उसका जरूर आपको फीडबैक देंगे। Thank you.